प्रतियोगिता एग्जाम की तैयारी कैसे करें? Competitive exam study tips. Bharat में आज के समय प्रतियोगिता एग्जाम की क्रेज सबसे अधिक है और युवा ऐसे एग्जाम की ओर बढ़ते जा रहे हैं। ऐसे लगता है जैसे मानो युवा अपने सपनों को एक नया मुकाम दे चुके हैं। अधिकांश छात्र प्रतियोगिता एग्जाम की तैयारी के लिए कोचिंग, इंस्टीट्यूट आदि में शामिल होते हैं ताकि बेहतर कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर सके। लेकिन बहुत सारे छात्र कोचिंग कक्षाओं में शामिल नहीं हो पाते हैं, जिससे वे कुछ टॉपिक पूरा नहीं कर पाते हैं। सही दृष्टिकोण और रणनीति की तैयारी किसी भी प्रतियोगी परीक्षा को उत्तीर्ण करने की सबसे सफल कुंजी है, जो एक उम्मीदवार को एग्जाम क्रैक करने की प्रबल इच्छा प्रदान करता है। देश में आयोजित प्रमुख प्रतियोगी परीक्षाएं जैसे बैंक, यूपीएससी, रेलवे, सरकारी एवं गैर सरकारी की रणनीति, पाठ्यक्रम, महत्वपूर्ण विषयों और इन परीक्षाओं के मूल्यांकन के बारे में विस्तार से चर्चा किया जाएगा, जो बेहतर भविष्य का मार्ग चुनने में मदद करेगा। कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कैसे करें, टिप्स और रणनीति। कोई भी कोचिंग और इंस्टीट्यूट किसी भी परीक्षा को क्लियर करने के लिए कुछ शॉर्टकट ट्रिक्स और तरीके प्रदान करते हैं जो तैयारी के लिए उपयुक्त होता है। लेकिन यह समझने की ज़रूरत है कि इस दुनिया में कुछ भी आसान नहीं है जो मुफ्त में प्राप्त हो जाए। प्रतियोगिता परीक्षाओं को हमेशा अपने आत्मबल और आत्मविश्वास से क्लियर किया जा सकता है, क्योंकि कहा जाता है कि आपके अलावा कोई भी आपकी ताकत और कमजोरियों को नहीं समझ सकता है। इसलिए एग्जाम के पैटर्न को समझने और उसके अनुसार रणनीति तैयार करने का विचार स्वयं करें और स्व अध्ययन और दृढ़ संकल्प के माध्यम से सफलता का मार्ग सुनिश्चित करें। इस परेशानी को दूर करने के लिए कुछ नायाब तरीके दिया जा रहा है जो एग्जाम क्लियर करने में मदद करता है। एक, प्रतियोगिता एग्जाम के सिलेबस को समझें। सामान्यतः ये किसी भी अभ्यास या एग्जाम का पहला भाग होता है जिसे समझना अति आवश्यक होता है, क्योंकि अगर दिशा की पहचान सही न हो तो रास्ते भटक जाते हैं। इसलिए किसी भी प्रतियोगी परीक्षा में परीक्षा पैटर्न और कठिनाई स्तर को समझने के लिए उसके सिलेबस का अध्ययन ध्यानपूर्वक आवश्यक है। पिछले वर्ष हुए परीक्षा के प्रश्नपत्रों के साथ एक निर्धारित पाठ्यक्रम होता है। उस प्रश्नों को ध्यान से लिखें और समझने का प्रयास करें कि विषय से कितना प्रश्न दिया गया है। ये तरीके आपको विषयों के बारे जानकारी देगा जो आपके भविष्य के लिए सरल रास्ता तैयार करेगा, अर्थात आपके दिशा को भटकने से बचाएगा। पिछले पाँच वर्ष के प्रश्नपत्रों को इकट्ठा करें। सभी प्रश्नों को एक सीरीज में लिखें, जैसे जीके, मैथ, रीजनिंग आदि। उसका मूल्यांकन करें, अर्थात किस विषय से कितना प्रश्न आदि। दो, टाइम टेबल बनाएं। स्वयं सुनिश्चित करें कि अपने लक्ष्य तक पहुंचने के लिए कितना समय निर्धारित करना अनिवार्य है। उसके बाद इकट्ठा किए हुए प्रश्नों के अनुसार विषयों की एक सरणी बनाएं और स्वयं सुनिश्चित करें कि किस विषय के लिए कितना समय पर्याप्त है। ध्यान रखें, वैसे ही समय सरणी बनाएं जिसे आप पूरा कर सके। व्यर्थ सरणी बनाकर कोई लाभ नहीं, वह केवल आपके मानसिक तनाव को बढ़ाएगा।
सबसे आवश्यक कि बनाए हुए सरणी के प्रति ईमानदार रहे। एक ऐसे समय का चुनाव करें जो आपके लिए उपयुक्त हो। विषयों को अलग अलग समय में विभाजित करें। प्रत्येक टॉपिक को एक निश्चित समय अवधि में बांटे। मैथ्स की तैयारी सबसे अंत में करें। कोशिश करें सरणी में रीजनिंग सबसे पहले हो। इंग्लिश को रीजनिंग के बाद ही रखें। प्रत्येक विषय पर डेढ़ बजे से दो घंटे का समय दे। तीन, ऑनलाइन या ऑफलाइन क्लास का मदद लें। आज के समय में ऑनलाइन क्लासेज सबसे सस्ता है, लेकिन किसी खास मकसद के लिए यहाँ उपयुक्त जानकारी नहीं होती है। इसलिए जिस प्रश्न पर संदेह हो उसे सर्च करें। निश्चित रूप से आपका संदेह क्लियर हो जाएगा। केवल संदेह वाला प्रश्न ही ऑनलाइन खोजें, क्योंकि वहाँ ध्यान भंग करने वाली वस्तुएँ अधिक होती है। अगर आप ऑफलाइन क्लास लेते हैं तो नियमित रूप से क्लास पूरा करें। ये आपका सिलेबस पूरा करने में मदद करेंगे। नियमित रूप से क्लास लें। ऑनलाइन में youtube और गूगल का सहारा ले सकते हैं। केवल संदेह वाला प्रश्न ही ढूंढे। ऑफलाइन क्लास में दोस्तों से मदद लें। हमेशा किसी न किसी टॉपिक पर परामर्श करते रहे। ये किसी भी टॉपिक को लंबे समय तक स्मरण रखने में मदद करता है। चार, प्रत्येक दिन रिवीजन करें। केवल एक बार अध्ययन करके सब कुछ लंबे समय तक याद रखना किसी के लिए भी संभव नहीं है। इसलिए शिक्षक ऐसे स्थिति में रिवाइज करने पर विशेष बल देते हैं, क्योंकि ज़्यादातर मामलों में ये देखा गया है कि किसी को पढ़ाए जाने के दौरान विषय को सरलता से समझा जा सकता है, लेकिन रिवीजन की कमी के कारण इस तरह की वाक्यों या टॉपिक को जल्दी भूल जाते हैं। महान विद्वान कहते हैं कि सफलता पढ़ने की बदौलत नहीं मिलती बल्कि रिवीजन के बदौलत मिलती है। रिवीजन के महत्वपूर्ण नियम। समय सरणी में रिवीजन के भी समय निर्धारित करें। हमेशा वैसे टॉपिक पर फोकस करें जो कठिन हो। वर्तमान में जो चल रहा है ठीक उसके विपरीत वाले टॉपिक की रिवीजन करें। रिवीजन में कॉन्सेप्ट क्लियर करें, प्रश्न नहीं। रिवीजन में ऑनलाइन का मदद अवश्य ले। पिछले वर्ष के प्रश्न पत्रों को हल करें। परीक्षा के पैटर्न को समझने के लिए सबसे अच्छा और सरल समाधान पिछले वर्ष के प्रश्न पत्रों को हल करना है। यहाँ प्रश्नों के बारीकियों के विषय में पुनर्तः ज्ञात होता है कि प्रश्नों कहाँ से है और इसमें गहराई कितनी है। कम से कम दस वर्षों के प्रश्न पत्र को हल करें और मूल्यांकन करें कि आपकी तैयारी किस हद तक हुई है और कितना बाकी है। एंट्रेंस एग्जाम के तैयारी के लिए खुद को अपडेट रखें। खुद को अपने प्रतियोगिताओं एग्जाम के क्षेत्र में अपडेट रखना बहुत ज़रूरी है। इसकी महत्वता एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी के दौरान बहुत ज़्यादा है। जिस किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उससे संबंधित हर तरह की सूचना के लिए खुद को अपडेट रखना आवश्यक है, क्योंकि बहुत बार आप ज़रूरी सूचना से वंचित रह जाते हैं जिसकी आपको आवश्यकता है। किसी भी भर्ती से संबंधित खबरों से अपडेट रहने के लिए हमेशा अखबार या बोर्ड आयोग की आधिकारिक वेबसाइट के माध्यम से आप अपनी परीक्षा से संबंधित जरूरी सूचना समय पर प्राप्त करते रहें। ये प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कैसे करें के लिए आवश्यक है। पाँच, प्रैक्टिस करते रहे। प्रतियोगी परीक्षा की प्रैक्टिस का कोई ऑप्शन और लिमिट नहीं होता है, क्योंकि ये पूरी तरह आपके विवेक पर निर्भर करता है कि आप एग्जाम के प्रति कितना सीरियस है।
दरअसल एग्जाम की सत्तर प्रतिशत तैयारी प्रैक्टिस से ही होती है, इसलिए जितना संभव हो उतना आपने एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी के लिए प्रैक्टिस करें और रिवाइज करें। रेगुलर प्रैक्टिस और रिवीजन से एग्जाम से संबंधित सब कुछ याद रहेगा और आप किसी भी एंट्रेंस एग्जाम अच्छा स्कोर करने में सफलता प्राप्त करेंगे। महत्वपूर्ण निष्कर्ष, प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कैसे करें के संदर्भ में ये पूरा आर्टिकल समर्पित है, जिसमें एग्जाम पास करने के सभी आवश्यक पहलुओं पर चर्चा किया गया है। अगर आप अपने मेहनत के प्रति ईमानदार रहते हैं तो मेरा दावा कि कंपटीशन की तैयारी कैसे करें में अवश्य सफल होंगे। सफलता की आनंद तब आता है जब सभी कोशिशें आपकी स्वयं हो।